खर्पत्वार, खेत में फसल के साथ उगने वाली वो घासफूस और पौधे जिन्हें अगर जल्दी उखाड कर न फेका जाए तो वो पूरी फसल को बरबाद कर सकते हैं हमारे समाज में भी महिलाओं के साथ अपराद करने वाले अपरादी खरपत्वार की तरह फेले हुए हैं और पूरे समाज की जड़ों को खोखला कर रहे हैं आज जरूरत है कि हम सब मिलकर उन्हें पहचाने और समाज से उखाड कर बाहर कर दे हैं हमारे देश में पिछले तीन सालों में महिलाओं के साथ होने वाले अपरादों में 12 प्रतिशत का इजाफा हुआ है और यह आखड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है और बहुत बड़े रैकेट का परदा फाश किया यह कहानी है अमबिका की जो उत्तर प्रदेश के छोटे से घाउ कार्वी में रहती थी आज अब फिर कहीं जा रहे हैं हम आप से पूछ रहे हैं काम है रोशाम को ऐसा कौन सा काम रहता है स्कूल चलाता हूँ आइसक्रीम का ठेला नहीं है अजारो काम होते हैं मुझे अरे अब सीधे मुझे कहां थे अभितका हूँ नेन आ रही है खाना लगा हुआ हुआ है हमसे कोई भूल हुई है काम भूल करजे बूल आपने तो हमें पराये कर दिया है हमारी तरफ देखते भी नहीं अजय आपने झोती को क्यों ने ले जाते साथ में नहीं ले जा सकते, मतलब नहीं ले जा सकते अरे, अपनी मेंटी को ले जाने में क्या परिशानी है? बहुत हो ग्राफ अब ज़्यादा बख्मास करेगी न और मेरे सर पे चाठने की कोशिश करेगी जाब रखे कम से भरा को ही नहीं हो का लेकिन मैं सिर्फ इतना कह रहे थी कि हमारी जोती भी सीख जाती साथ में एक बार तुसे कहती है किस जादा बख्मास मत कर, तो मेरे बीवी है, बीवी की तरह रहे जुलिस वाली मदबन अगर मेरे काम के दूस्ता आँगाईगी नहीं मैं तो हमसे भुरा कोई नहीं होगा कमा के? करिबिदा बेलिए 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 बेल बेलिए जोती, घर का ध्यान रखना आम अबे आते है प्याओंग, खजिता है चोड़िए मुझे, चोड़िए, चोड़िए मुझे, चोड़िए, चोड़िए, लगता ही कोई आया है ओरे, दरवाजा कोलिए, हमें अम्बी का कामनी, तुम्या क्या कररें काम्नी तोया क्या कर रही है तेरी हमत कैसे भी आने की वो काम्नी वो क्यूं वागी इस सर केसे क्या कर रही तु भो यहा खाली स्कूल बन कम्रे में पॉनन से पड़ाई हो तैंपर वो मचसे सवब ख़एगी ममचसे सभ़ल करेगी काथ आगी नहीं तोसर तू मेरे काम में अगर टांग अडाएगी तो मुझ से गुरा कोई नहीं होगा अज के बाद मेरे काम में टांग अडाने की कोशिश के रहो तो टांग काट के रख दूगा पती दुवारा पत्नी का दमन हमारे इस पुरुष प्रधान समाज का एक विकरत चेहरा है और दुख की बात है कि ज़्यादा तर पत्नियं खुद पर या किसी और पर होने वाले इस जुल्म की मूग दर्शक बनी रहती है अंभिका के साथ जो हुआ ऐसे ज़दातर मामलों में महिलाएं डर कर सहम कर चुप बैठ जाती है कुछ नहीं करती है लेकिन अंभिका किसी और ही मिट्टी की बनी थी वो इस अन्याय और अत्याचार को देखकर चुप नहीं बैठने वाली थी हाँ ढूंत यहां क्यों आई है हम तुमसे कुछ पूछना चाते है तुम आं क्या कर रहे थी तुम आपके हाथ जोडते हैं आप यहांसे चली जाहिए दरो मत कामिना हमें बताओ हम जानना चाते हैं हम आपको कुछ नहीं बता सकते हैं मुश्क किया दीजिये और चली जाए यहां से हम चले जाएंगे हम सर्फ एक बार तुमारे मुझसे सुनना चाते हैं हम कुछ नहीं बहुत सकते हैं हमारे माबाओजी को अगर इसके भनद तक नहीं लग गई न वो हमारे टुक्रे टुक्रे कर देंगे और खुद भी शरम से कोव में कूटकर मर जाएंगे मैं उसके पैर पढ़ती हो दुआई रहते हैं चली जाए यहाज जाए अभी उसे चली जाए हम उसे चली जाए हम उनकी इच्छा पूरी नहीं करते तो वो हमें परिक्षापने फेल कर देते कामिनी को जरूरत थी अपने शिक्षक कमलेश्वर के खिलाफ कंप्लेंट करने की अगर उसने पुलिस में शिकायत दर्श की होती तो जोर जबरदस्ती करके किसी महिला की गरिमा का हनन करने के लिए आईपीसी की धारा 354 या फिर बलातकार के जुर्म में आईपीसी की धारा 376 के तहत उसके खिलाफ कारवाई कर सकती थी और कामिनी बच्चा थी लेकिन दुर्भाग गेवश कामिनी में अम्बिका जितनी हिम्मत नहीं थी माँ हम लोग कहा जा रहे हैं दोर बहुत दोर जाओ अभी सेली जाओ और तुम नहीं गई ना तो तुम्हें धक्के अमार के आपने निकाल हूँगा समन गई? हाँ हाँ चले जाएंगे जोते कोपास चलो पच्चे यहांसे नहीं जाएंगे पच्चे अपने भाफों के बाफ रहेंगे जा अच्चो तुमों लोग अंधर जाओ पच्चे हमारे साँच जाएंगे तूने जो भी किया है उसके बाद तूनका बाफ कहलाने के लायक невWorld पच्चे यही रहेंगे जाओ तुम दुनों अंधर जाओ तुना नहीं तुम दोने, अंधर डॉप अंभीकाप, तु क्या करेंगे? पिछे हाग तु तु अपने पती को मारेंगे? चला हाग अंभीकाप, अंभीकाप तु बच्छों को नहीं लेकर जा सकती? पीछे रहे पीछे रहे पीछे रहे अंभीका ने असाधारन हिम्मत दिखाई और अपने पती को छोड़ दिया वो अपने बच्छों के साथ पडोस के गाउं राजापूर में जाकर रहने लगी अंभीका अपने बच्छों को कमलेशवर के साह से भी दूर रखना चाहती थी इसलिए हर पल उनकी निग्रानी करती उदर पत्नी के जाने के बाद कमलेशवर को पूरी आसाधी मिल गई उसने अंभीका को चरित्रहीन बता कर पूरे कारवी में बदनाम कर दिया कमलेशवर की एक और कमजोरी भी थी वो बहुत जल्द अमीर बनने के लिए किसी शॉर्टकट की तलाश में था और इस बाद की भनक किसी और को भी थी अरे आईए आईए मिया मनसूर स्वागत है आपका हमारी स्कूल में यहां का रास्ता कैसे भूल गया आप अरे सही काफी दुनों से अपने यार की शकल नहीं देगी तो चलाया और कैसा चलाये सब कुछ अरे क्या सुनाये मनसूर मिया बद चवन्य अठनी निकाल लेते हैं इतना समझ लो क्या मिया सोने की खान पर बैठे हो और चवन्य अठनी की बाते करते हो कौन से सोने की खान की बात कर रहे हो मिया यहां तो आदे विद्ध्यारती फीस ही नहीं दे पाते मैं फीस की बात नहीं कर रहा हूँ को? उस दिन डॉक्टर मंसूर से बात होने के बाद कमलेशवर ने एक जाल बिचाना शुरू किया लेकिन वो क्या करने जा रहा था इस बात की उसने किसी को भनक तक नहीं होने थी सबसे पहले उसने अपने स्कूल से एक एजुकेशनल टूर के लिए कुछ लड़कियों को चुनना शुरू किया अब वो घड़ी आ गई है कि आप लोगों को ये बता दिया जाए कि कौन-कौन से विद्यार्थियों का चैन हुआ है गंगा किनारे प्रवायास पे जाने के लिए जिन विद्यार्थियों का चैन हुआ है उनका नाम इस प्रकार है मैं बताता हूँ आर्थी नुसरत खुश्बू सुखमी रानी रीटा मुबारक हो आप सभी को मुबारक हो प्रवास के लिए चुनी गई लड़कियों को वो नए नए उपहार देकर खुश करने लगा साथ ही साथ उसने लड़कियों के माबाप का विश्वास जीतना भी शुरू करती है अरह मासर जी आपने कहा है तगलीव की चाहे लेजिए ने ने चाहे नहीं प्यूंगा अब चुट्टी के बाद इसे रोका था तो घर पर पहुंचाने की जिम्यतारी भी तो मेरी थी और एक बात याद रखी माता पिता और गुरू इन तीनों का दरजा एक समान होता है जैसे मेरी लिए मेरी जोती है ऐसे मेरी लिए खुश्पूर अच्छा चलता हूँ और सेक्षणिक प्रवास की तयारी अच्छी से करना है अच्छाटी जोती अरे खाते क्यों नहीं? हर दिन वही दाल जावल हमारे गड़ में सबजी क्यों नहीं बनती अश्के दिन खालो कल कुछ लाद देंगे सब्ते इसे तो अच्छा हम बापू के साथ ते अच्छा खाना तो मिलता क्या बोली? क्या बोली तो? खबरदार उस आदमे का नाम भी लिया रहो मेरा बच्चा क्या कर रहा है? बापू? अच्छा आदमे क्या लाएं? क्या? बहुत थीक उबसूरत बुंदे है हाई, किते सुंदर है? बापू बहुत सुंदर है अच्छा लग रहे ना मेरी पर? दिखो दिखो अरे हाँ, मेरी बीटिया दो बहुत सुंदर लग रही है अब ये बता कि ये बुंदे ही देखती रहेगी अपने बापू को पानी वानी में फिलाएगी हाँ अब फिलाएगी बापू आ बैठो ना ठीक आपके लिए शाय बनादी हो ने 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 तो बैठ, तो मेरे पास बैठ तो तो जानती है ने बिटा कि तेरे बापू तो उससे किता प्यार करते है लेकिन तेरी माँ वो तुझे मेरे पास आने ही नहीं देती आद उसे बहुती खास बात करना है हूँ लेकिन तुझे वादा करना होगा कि ये बात तू अपनी माँ को नहीं बताएगी ऐसी के बात है बापू? पहले बादा करो बादा नहीं बताऊंगी मैंना तुझे गुमाने ले जाने वाला हूँ गुमाने? कहां? बहुत अच्छी जगह बहुत यह खुबसुराज जगह बढ़े बढ़े पहाडियां है जरने है नदियां है कि तो मज़ा आएगा ना अब अपने बापू को चाह नहीं पलाएगी? अभी बना देगा जोती? मा यह ले बटा पाने ले क्या मेरे ले? अब गुपाल नहीं है अभी तक स्कूल से? आया था रगू की खेद पर गया अभी आ जाएगा वह आया था क्या? नहीं माँ मैने भी चाहे बना गरा देऊ रूप यह बुंदे कहां से आई यह बुंदे? किसने ले बुंदे यह बता? किसने नहीं माँ? तेरा बाप आया था ना? बता किधर ले बुंदे? बताते क्यों नहीं? बॉल सार्च वह यहां भी पहुच गया राक्षास हाँ, डॉक्टर साब पैकट तेयार है कल ले के निकल रहा हूँ ताहरा दिन मस्ती करते रहता है जरा कुछ सीख अपनी बहन से जोती जोती कांगे तुजी पता है? नहीं तो क्यों चला हम लोग जा रहे हैं कहां? कारवी एरे बाप के पास आप लोग बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए चिंता मुक्त हो जाई है विगर करने की कोई ज़रोद नहीं है अरे मास्टर जी जब साथ में आप जा रहे हैं तो चिंता कहे की भाई मैं तो सभी लोगों से यही कहता हूँ कि प्रवास में एक लड़की के पिता नहीं साथ साथ लड़कियों के पिता हैं आप लोग निश्चिंत रहे हैं चलिए बचो चलिए चलिए जल्दी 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 पार मैं शनल्दी जल्दी जल्दी Middle जाए, जाए, जाए त्हेश्सिंदी जल्दी जाए, कर विंदrows घंड में उल्दीक्टा, क्लोग एननल्दीel Tut क्लोग लोगों भ्या7 नमस्थे बाबी जोती आई थी यहाँ नहीं तो आपने उसे कहीं देखा है नहीं वो तो तेरे साथ राजपूर में रहती थी यह नमस्थे अपने जोती को देखा है कहीं अरे वो तो गई गई? कहां गई? परवास पे कौन सा परवास? कौन ले गया उसे? अरे मास्थे जी लेके गए है उसे और कौन लेके जाएगा? अकौन मुला के साथ लड़के गई हैं उनके साथ क्या? उस दानों के साथ आपने लड़कियों को बेजा कैसे? अरे सरम करो अंबिका तुम दोनों में जो भी बीती हो उसे हमें कोई दरकार नहीं है नास्थर जी भले आदमी है उनका तो अपमान मत करो भलादमी भलादमी कायका स्कूल के नाम पे गोरक दंदे करता था मशबूर लड़कों का फाइदा उठाता था अब जानती नहीं है उसे बस संबिका बस अब हमारी जुबान मत खलूबाओ तुम तुम काले चरितर केती इसलिए तुम्हें घर से निकाल दिया गया और अब उस भले आदमे पे फिछोड़ चाले जाए रही हो मैं खाले चाले तुके इनके भी कपड़े नहीं है जोती के भी कपड़े गायव है तब लोग अरे गंचाम तुम्हें दर्द शामन लेने आए कौन सा सामन ये सारा सामन बेच कर गया है मास्टर जी बोले बात में लेकर जाना और दूसरी चाबी भी दे गया थे सासामान बेच कर गया है क्यों पूछे तो बोले नए घर लेने वाले हैं नया सामन करी देंगे अगर कमलेशोर एधूटर टूर पर गया था तो फिर वो अपना घर और सारा सामन बेच कर क्यों गया और उसकी बेटी जोती अपने सारे कपड़े बांद कर क्यों ले गई अंभिका अपने पती को जानती थी और उसे अंदेशा हो गया कि शायद इस बार वो पहले से भी ज्यादा खिनौनी कोई हरकत करने जा रहा है आखिर वो सारी लड़कियों को लेकर कहां जा रहा था और क्यों ये सोच कर कि कहीं ज्यादा देर ना हो जाए अंभिका ने फॉरन पुलिस का दर्वाजा खटखटाया कुछ कीजी इंस्पेक्टर साथ वो आदमी ठीक नहीं है वो ठीक आदमी नहीं है और तुम ठीक औरह दो है ना अभी सवाल ये नहीं है कि हम क्या है और क्या ने सवाल ये है कि वो मेरी बेटी को अगवा करके लेके गया तुम्हारी लड़की मी लेकर ठोट में तलाप हुआ है तुमारा नहीं तो फिर वो उसकी भी लड़की हुई ना और एक बाप अगर अपनी बेटी को पही ले जाए तो उसे अगवा करना नहीं कहते समझी आप पर जोती अकेली नहीं है उसके साथ छे और लड़किया भी तो है तो फिर वो च्छे लड़कियों के माबब का है वो फर्याद करने क्यों नहीं हा रहे वो हमारी बात नहीं मान रहे सर आप भुलाईए और समझाईए उन्हे देखें अगर आप हमारी बात नहीं मानेंगे तो हम यही धर ना देंगे आखर मासूम बच्चों के भविषय का सवाल है ठीके ठीके हम उनकी बात भी सुन लेते हैं हमें मास्तर जी पर पूरा वरोसा है दुरका साफ और जे उस देवता समान आदमी पर लांचन लगाना चाहती है हमारी लड़कें बिल्कुल स्रक्षेत है साफ वो धुमन गंज गई हैं हमें सब पता है हम तो अब आपका क्या कहना है साफ आप मेरा यकीन कीजे वो आदम बहुत चालाक है माप कीजे मेडम हम यकीन पे F.I.R. दरज नहीं कर सकते साफ जरा सोचिए कि कोई आतमे अगर शैक्षनिक प्रवास पर जा रहा है तो अपना पूरा सामान बेज के क्यों जाएगा सिर्श सामान बेजने से कोई क्रिमिनल थोड़ी ना बन जाता है अगर आपके पास कोई और सबूत है तो लाइए हमें बख सीजिए हमें जिन्दा रहना है तुम अगर मूने खलोगी तो पता नहीं कितने हो लड़कियों का शोशन करेगा वह कामनी मैं हूँ ना तुम्हें कुछ नहीं होगा हमारे साथ जो होना था वो हो चुका है हम ठाने जाके क्या कहेंगे किस मूं से कहेंगे कि हमारे परिवार ने हमारी जिन्देगी का सवाल है हमें बोग दीजिए हमें बोग दीजिए कोई भी अम्बिका की बात सुनने को तयार नहीं था कमलेशुर ने बच्चियों के माता-पिता को ऐसी उल्टी-पट्टी पढ़ाई थी कि वो उसे देवता मानते थे पुलिस भी एफायर लिखने को तयार नहीं थी क्योंकि कोई सबूत नहीं था ऐसी विशम परिथितियों में कोई भी औरत बड़ी आसानी से तूट जाती लेकिन अम्बिका तूटने वालों मेंसे नहीं थी उसने खुद अपनी बेटी को ढूंड निकालने का फैसला कर लिया और अपने 14 साल के बेटे गुपाल के साथ धूमन गज्जा पहुंची भया जरा ये देखना से ये फोको इस लड़की को देखा है आपने इधर कहीं पे जह साथ लड़की आओंगी, साथ में कोई मोटास आदमी होगा अरे भया ज़रे फोटो देखना अपने इस लड़की को देखा है महम उन्हे यहां के जून रहा है बोलो कारवी से यही आने वाले थे और यहां से ओके गंगा के नारे के दूसरे शेहरों में जाने आले थे इसका मतलब जहां भी गय होंगे, यहीं से ओकर गय होंगे ऐस्क्रीम वाला ठंड़ा मीठा बढ़ियाँ आइस्क्रीम महम जा नहीं गाने है हर्गेज नहीं हा, हर बार सफर में कुछा को शंडा खाके अपना खराब कर लेते हैं और फिर बीमार पढ़ जाते हैं हो गया भाया जी, एक आइस क्रीम दो मत दिलाए उसे आइस क्रीम रहने दीजे, आप भी नब क्या मत दिलाए, एक आइस क्रीम खाने दे कुछ भी नहीं होता आइस क्रीम अला भाया आप तो इधर ही गुमते रहते हो ना देख रहा है तो यह लड़की को आपने देखा है क्या पांच-छे लड़कियों के साथ आई होगी कोई मोटा सा आदमी होगा साथ में भगवान भड़ा करें कि उसी समय हवल्दार साहब आ गए और उन लफाका दिये हैं लफंगे को उन अमारे हैं कि सारा जिंदगी भर नाही भूलेगा तो कहां गए वो लोग? सभेरे आठ हाँ आठ और नो के बीच में वो बस पकड़ी थे कहां के लिए कुछ तो बाते की होंगे उन STUD्क गाजीपूा की बस थे गाजीपूर कैसे जाएंगे हम लोग अब तो गाजीपूर के लिए तो यहां कोई। बस आज नहीं है अब जोभी बस मिलेगे आपको सभेरे मिलेगा हामें जल्दी जाना है ru अगर आपको जल्दी जाना है तो ऐसा कीजिए कि आप ना बस पकड़ डीजिए अब बनारस से आपको कई सवारी गाड़ी मिलेगी गाजीपूर के लिए शुक्रिया भी आइसक्रीम वाला 001 001 001 001 001 001 002 कर दो कर दो कर दो बया यह लड़की को देखो छह साथ लड़कियों के साथ आई होगी आज सुबे कोई मोटा सा आदमी होगा उसके साथ दिन्जा साथ नहीं बया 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 सुनो यह लड़की को आपने देखा है मा यह किसी तो कुछ नहीं पता हम वापस चलते हैं नहीं बया यहां से कोई भी रिक्षा या टांगे वाला उन पूर नहीं ले गया इसका मतलब यह भी तो हो सकता है कि वो लोग किसी नजदी की होटल या धरमशाला में ठहर हो मा लेकिन यहां में पक्का कुछ नहीं पता ऐसे में हम उनको कहा ढूंडेंगे थोड़े देर और ढूंड लेता है अगर महीं मिलेंगे तो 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 क्या तुन्दा तो है इना चल चल दी चाह पीले अचलते अचलते अभी यह अज़ गुरगपुर जाना है चलेड़ो सर लीजे लीजे आप आप सब लीजे चलिये अरे चलिये क्या कर रहे हैं आप अजय राव इस शान पर रखा है पूरा पूरा मेरा धर्म्सालाझ देखो अजय बात है भईया क्या बात है माफ पीजिए माफ तो कर दिया लेकिन तो आप अम्रेश्वार इतनी जल्दी में क्यों अचल भाई यसी बात है जल्दी निकलना है, मैं लड़कीों को बता क्या था हूँ तो लो बता हैं, अंदर सप्नाना मूवी में तलमान और आमिर एक लड़की से प्यार करते हैं और आमिर इतना क्यूट दिखता है ना आमिर आपकानी लड़कीयों अब हमारे कारक्रम में थोड़ा सा बदला हूआ है हम लोग आज वापस नहीं जा रहे हैं क्यों? अरे भाई, आप लोगों को और गूमने का मांका मिलेगा और आप लोगों को पता हैं कि हम लोग कहां गूमने जाने वाले हैं गुरकपूर अरे और सुनो, और सुनो, और सुनो आप लोगों को चिंता करने की कोई ज़रवत नहीं है क्योंकि आप लोगों के पैरेंट से बात कर चुका हूँ चुलो, चुलो, सामान पैक करो जल्दी अरे लड़कियां, जल्दी करो, जल्दी करो यह लो, पकड़ो, बैक पकड़ो चलो, जोती, जोती, चलो अरे बढ़िया, सुनो, जरत देखना इस लड़की को देखा है कही? पड़दा किरा दो, पड़दा किरा दो जल्दी चलो, जल्दी चलो, बहुत देर हो रही है, जो जिनमस्रे, अपने इस लड़की को देखा है क्या? इसके साद छह साथ और लड़किया थी एक मोटा सा आदमी था इसके बद यह लोग तो अभी अभी गए हैं यह से अभी अभी? अभी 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 मुझे कुछ नहीं पते लेकिन हाँ, मैं अपने अठतियों के लिए जिस टेवल एजनसी से पिराई की जीप मंगाता हूँ उसके माले को ज़रूर पता होगा मैं उसे अभी बुलवाता हूँ अभी हाँ मैडम, हमारी गाड़ी से तो गय है वोलोग किसको लेकर? कहां गय है वोलोग वो ड्राइवर बता रहा था कि कुछ आठ लोग थे और हाँ उन्होंने कुछ खास पढदे वाले जीप मंगवाई थी यह भी बता रहा था कि उनके साथ कुछ लड़कियां भी थे कहां? कहां गय हो लोग गोरकपूर गोरकपूर? हाँ मैडम यहां से बहुत लोग गोरकपूर जाते हैं बावा गोरकनात के दर्शन के लिए और कुछ लोग बोरडरपार चले जाते आप आईए मैं आपको बताता हूँ बेटा तुम यही बैठना बेंटी आपको जितनी जल्दी हो सके इसी वक्त पुलिस्टेशन जाले जाना जाए क्यों? आपको यह पता नहीं कि बौरडर के पार लड़कियों को ले जाने का मतलब चा है क्या? देख अव्यापार लड़कियों को बौरडर के पार ले जाकर दूसरी देश के खरिबदारों को पेश दिया जाता है जैसा आप पह रही है कि उस आदमी की नियत ठीक नहीं है तो पक्का समझे कि वो बौरडर पार जाकर उन लड़कियों को पेश देगा जो बौरडर पार कर सके उससे पहले ही हमें उसे रोखना होगा अब बंजी आप तो ऐसा की कि इतनी चलती हो सके पुलिस में चले जाएए लेकिन अगर लड़किया कार भी की हैं तो इफाई यार वहीं धर्ज होनी चाहिए अब आप ही कुछ कीजे न साब बख़त बहुत कम है अगर ओ लोग बौरडर पार कर गये तो गजब हो जाएगा साब हम हलो कारभी फुलिस एस्टेशन गोरगपुर गये हाँ हाँ सारी लड़कियों के माबाप यहीं पर हैं हाँ हमने एफायर दर्ज कर लिया है आप गोरगपुर पुलिस से बात कर लीजिए ओके हम अभी और इसी वक्त यहां से निकलते हैं क्या वह साब कुछ पता चला हाँ वह लड़कियों को लेकर गोरगपुर गया है गोरगपुर काहे हमें तो बताया गया था के वह गंगा के किनारे का सेक्षिरी प्रभास है अम्डिका ठीक कर रहे थी हमने उसके एक न सुनी मारी बच्ची को बचा लीजिए साब बचा लीजिए उन्हे आप चिंता मत कीजिए यह फायर दर्ज हो गई है हम गवरकपुर पुलिस को अलर्ड कर देंगे कि वह ऐसे किसी भी ग्रुप को बार्डर पार ना होने दें आप निशिन दो कर जाएए यह अम्बिका की मेनत और हिम्मत ही थी कि पुलिस को और लड़कियों के माता पिदा को कमलेश्वर के शड्यंतर के बारे में पता चल सका उन्हें अब जाकर अम्बिका की बात पर यकीन हुआ कि कमलेश्वर लड़कियों को एजुकेशनल टूर पर नहीं ले गया था उसके असली इरादे कुछ और ही थे पुलिस ने अम्बिका को तसली दी कि लड़कियां वापस आ जाएं लेकिन जब सवाल अपनी बच्ची का हो तो एक मा किसी पर भी भरोसा नहीं करती फिर वो चाहे पुलिसी क्यों ना हो मिश्रा जी की मदद से अम्बिका खुद ही गोरकपूर के लिए रवाना हो गए लेकिन उस रात गोरकपूर की एक धरमशाला में कुछ और ही हो रहा था हलो हलो सर कहा है आप गोरकपूर पहुच गया है सर यहां बहुत हंगामा हो गया है हंगामा? पुलिस ने यहां करवी में FIR दर्ज कर ली है और अब तक तो गोरकपूर पुलिस को भी बता दिया होगा आप यदि इनके साथ रहे तो आप भी फच जाएंगे हमारा ओप्रेशन तो समझो आप खत्रे में है क्या बोला है तो? और तू है कहां? करवी में? हाँ, मैं आप से ज्यादा जिरबात नहीं कर सकता मैं आपको बाद में फॉन करता हूँ डॉक्तर साब डॉक्तर साब, बॉर्डर बंद है किसी राजनितिक पार्टी ने बंद का ऐलान किया है मुझे तो लगता कल भी बंद रहेगा अरे तो उसमें चिंता की बात का है एक दिन और उखते हैं, गुहूंते फिरते हैं और सो बॉर्डर पार कर जाएंगे अब आचा ठीक है ना? ठीक है, मैं बहु लड़कियों का हाँ, बिल्कुल बहुच्ड़क पाल पाल बाल बाल बहुच्ड़क बाल आए बाल वो थे वो प्रूबक लेते हैं बहुच्ड़क वो टाल अर दोक्तर मंसूर, दोक्तर मंसूर दोक्तर मंसूर, दोक्तर मंसूर, कोच कड़ पड़े जोती, जोती बपूँ, मствоब आजिका समान बाद ले, चल्ष्टिर बुक् meters जाएईगा कूईछश चल्ति कर चौट तमाल ने चलती है लिए चल जी को आगा अरे बहुत देखना तरह नहीं देखा इसको ओ बहुत देखना तो नहीं देखा इसको मा मा बहुत ख़द गया हूं तरह रुपके आराम कर लेते हैं आराम का बखा नहीं है बिटा तो लो कही दूर चले गए तो डोड़ना मुश्किल हो जाए दूर लेकिन कहां आपको गस बात का डर है तेरा बापो बहुत बुराद में अबिटा इसी बात कहां में डर है लेकिन तु जब बढ़ा होगा तभी ये सब समझ भाएगा चल डूं अर वो दूसरी लड़किया जो दूसरी लड़किया जो दूसरी लड़किया जो बाइट इतनी जल्दी क्या है अर ये लड़की कौन है ये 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 मेरी बिटिया है और दूसरी लड़किया तु दूसरी लड़किया तुसरी लड़किया तुसरी लड़किया कौन दूसरी पुलिस जाग में चॉली करते हो, तेरी ख़पर काजीपूर से आ चुकी है, तोड़ी देर में पुरी पुलिस आने वाली है, बता है, अब क्या करना है? बिटिया, तू, तू वह वह कुर्सी भी बैठ नहीं, अब हालदर साप से बात करके आता हूँ, एक है? हालदर साप, हालदर साप, हालदर साप, मुझे भी कुछ खितमत का मोगा दीजिए ना, मतलब? जाना है? चल, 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 चल. इसाव मने काप पे लेका जा जा ज़िए, मुने सोना है. चल, चल, बताता हूँ, चल. मुने सोना है. चल. जी के साथ? चल, चल, चल. आपने कुछ्ब को उसके पस क्ये बेजा? ने उससाथ बाद में बताऊँगा, चल. नहीं पहले बताईए, बना मैं आपके साथ नहीं जाऊओगी. बाज अच कहती थी, आप अच्छे हाथ में नहीं हो. चल, चल तू. Jyoti. Jyoti! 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 Jyoti. Jyoti! Jyoti! माम उसे बचाना. यह हुआ? Jyoti! क्या हुआ बिटा? क्या किया इसे तुझे? अंबिका? तुझे हैं यहां क्या कर रही है? वाइ मन्य बाइटा बचाँ! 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 तुटाब! अबचाँ सब्सक्राइब भी बाइटाँ सब्सक्राइब आप! अबिका तुम मेरे काम के पिछ में ठांग बता ना हो! तो तु अपनी बैटी अपने पास रख मुझे ने कहीदरी बैटी नि कुछ एक जानकारी की मदद से पुलिस ने डॉक्टर मनसूर और उसके गिरों को भी पकड़ तो जो कि हुमन ट्राफिकिंग यानि मानव तसकरी का काला दंदा करते थे यह लोग भारत के विबिन प्रांतों से लड़कियों को बहला फुसला कर पड़ोसी देशों में ले जाते और फिर उन्हें विदेशियों के हाथ पेश देते हैं यूमन ट्राफिकिंग को रोकने के लिए भारत सरकार ने ITPA यानिके एममोरल ट्राफिक प्रिवेंशन आक्ट जैसे सक्त कानून बनाएं जिनके तहत अपरादियों को साथ साल से लेकर के आजीवन कारवास तक की सजा दी जा सकती है इसके लावा IPC की धरा 366-A और 372 के तहत भी अपरादियों के लिए कड़ी से कड़ी सज़का प्राफदान है अंबिगा की असाधारन हिम्मत की बदौलत ही इन साथ लड़कियों की जिन्दगी बचपाई लेकिन किसने सोचा था कि इतना सीधा साधा सा दिखने वाला एक शिक्षक जिसे समाज में बहुती आदर और सम्मान की दृष्टी से देखा जाता है वो इंसान की खाल में हैवान निकलेगा ये घटना हम सभी माता-पिताओं के लिए एक चेतावनी है कि जब सवाल अपने बच्चों का हो तो सौ बार जांचने परकने के बाद ही किसी पर भरोसा करें लेकिन दोस्तों कानून तभी असारदार होगा जब हम सब चौकनने रहेंगे आज ज़रूरत है कि सभी बच्चों के माबाप आसकर लड़कियों के माता-पिता बेहत साफधानी बढ़ते हैं तब ही हम समाज में घूम रहे कमलेश्वर जैसे दरिंदों को पहचान पाएंगे और उनसे लड़ पाएंगे अब मुझे सुषान सिंग को इजासत दीजिए गलाप से फिर मुलाकात होगी एक और ऐसी ही सत्य घटना के साथ साफधान इंडिया, इंडिया फाइट सब्सक्राइब तो साफधान इंडिया